कॉरल लीफ हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताऊं गोट इस कोरल रीफ शुठी कोर होता है एक गूर गृप है एक एग्रीगेशन है लिविंग ऊर्गेरिजम्स का मलब लिविंग ऊर्गेरिजम्स एक स्टुक्चर फर्म करते हैं उसको हम कहते हैं coral reef यह living organism का नाम होता है याद अखिएगा coral polyps ठीक है यह coral polyps secrete करते हैं calcium carbonate अब यह इन्होंने एक shelter बना दिया जिसको हम कहते है coral reef इस shelter में एक algae रहने आता है जिसका नाम है zoosanthale remember zoosanthale जो है किसके साथ रहता है coral reef के साथ और जब यह coral reef के साथ zoosanthale रहने लगता है यह algae रहने लगता है तो coral reef में color provide करता है always remember अब देखिए यह दोनों का relationship अगर मैं बात करूँ तो यह एक symbiotic relationship है जिसको अपन mutualism भी कहते हैं कहने का मतलब जो coral reef है वो helpful है किसके लिए algae के लिए और algae helpful है coral reef के लिए coral reef actually एक shelter provide करता है where algae can live और algae बदले में क्या provide करता है algae in return provide photosynthesis के तुरू food provide करता है किसको इस coral polyps को तो दोनों ही एक दूसरे के लिए beneficial है अब मैं आपको coral reef का कुछ basic fact बताता हूँ याद है कि coral reef को हम rainforest of the sea कहते हैं remember और एक खास पॉइंट यह है कि coral reef अगर sea में मिलता है आपको पता है समुन्द में मिलता है अच्छली यह सिर्फ sea का point 1% area capture करता है और जबकि around 25% living organism जो marine organism है वो यहाँ पर रहते हैं तो आप देख सकते हैं कितना high biodiversity होगी इस coral reef की अब हम बात करते हैं कि क्या conditions हैं कि coral reef form होती है remember coral reef form होंगी जहां पर warm water कहने का मतलब it form in tropical and subtropical region remember second इसको shallow water and clean water चाहिए क्यों क्योंकि zoos anthaly मैंने बताया था आपको photosynthesis करता है तो अगर shallow water नहीं होगा तो sunlight enter कैसे करेगी तो of course it needs shallow and clean water third condition है it needs saline water saline water में इसमें 33 PPT तक अपनको salinity चाहिए इसका मतलब क्या है clean water में coral reef नहीं पाई जाती है fourth condition is agitated water इसका मतलब coral reef form होती है किस water में agitated water में मतलब silent water में coral reef form नहीं होती है agitated water में इसका reason यह है कि याद अखिए कि coral polyps calcium carbonate secrete करता है तो calcium carbonate बनाता कैसे इस agitated water से silent water की ज़रूरत नहीं है और याद अखिए कि जो मैंने warm temperature आपको बताया है कि warm area में form होते warm water में form होता है तो उसमें temperature जो है 27 degree centigrade जो चली हम आगे डिसकर्स करते हैं अपने types of coral leaf तो देखिए चा जो अपना shoreline उससे दूर पाई जाती है ठीक है इसे कहते है patch leaf second होता है अपना fringing reef यह दखिए कि जो shoreline उसी के attachment में ठीक है यह पाई जाती है इसको हम कहते है fringing reef जो अगला होता है barrier reef मतलब जो shore है उससे थोड़ा दूर पाई जाएगी मतलब offshore पाई जाती है और उसी shore से पै लगून तो यह लगून क्या होता है कह सकते है shoreline और reef के बीच में जो water है that is known as lagoon और fourth डाइप की जो reef होती है उसे कहते है atolls यह क्या होते है circular यह semi-circular structure रहता है जो की पाई जाता है आप कह सकतो beach समूदर में भी मिल सकता है यह structure इसके नीचे याद अखेगा कि submerged platform भी रहता में गल्फ ऑफ कच में गल्फ ऑफ मननार में लक्षदीप island में और आंडमान निकोबार island में बट खास बात या रखेगा सुंदर्बंध में यह नहीं पाई जाती है इसका reason भी यह है क्योंकि सुंदर्बंध में बहुत बड़ा आपको पता है डिल्टा बनता है जो दो reverse का गंगा और ब्रह्मपुत्रा कहले मतलब इतना रहा दा फ्रेश वाटर लाती है महां पर की फ्रेश वाटर की वजह से मैं आपको पहली बताया था जो अपनी कोरल लीफ है वो किसकी वेशे पाई जाती है अब हम डिसकस करते हैं importance या functions of coral leaf यहाद दखेगा it act as a natural protector कैसे natural protector जैसे कि tsunami flooding या cyclones आते हैं तो coral leaf अगर समुद्र के बीच में रहती है तो उसकी विसे इनकी speed slow जाती है तो प्रोटेक्टर की तरह वक करते हैं second यह habitat प्रोवाइट करते हैं बहुत सारे living organism जो वराइन organism हैं उनके लिए रहने की जगे habitat प्रोवाइट करते हैं और या दखेगा यह ecotourism के लिए बहुत important है ecotourism क्यों क्योंकि लोग इनको बहुत देखने भी आते हैं next अपन बात करते हैं एक topic है coral bleaching coral bleaching जैसे आज कीट में बहुत जादा climate change हो रहा है temperature बढ़ रहा है कहीं temperature घट रहा है ठीक है उसकी वेसे क्या हो रहा है जो एलगी है वो coral leaf से दूर हो रहा है जिसकी वेसे जो color था coral leaf का वो क्या हो रहा है discoloration हो रहा है इसी को हम एक word में कहते है coral bleaching तो ध्यान आखिएगा pollutions की वेसे coral bleaching हो रही है आपसे पूछा जाए question की सबसे बड़ी coral leaf कौनशी होगी तो remember it's great barrier reef और यह कहां पर है यहां देखेगा east australia में और यहां पर हमाई वीडियो खतम होता है अगर आपको अच्छा लगा आप इसको like subscribe शेयर ज़रू करें thank you